दोस्तों क्वालकॉम का Snapdragon 8 plus Gen 1 processor आ चुका है, जो कि सक्सेसर है स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 का। एंड दोस्तों, जैसे ही चिपसेट लॉन्च हुआ वैसे ही सारे स्मार्टफोन ब्रांड्स में रेस लगी कि किस स्मार्टफोन ब्रांड का स्मार्टफोन सबसे पहले लॉन्च होगा इस चिपसेट के साथ में। एंड दोस्तों, ऐसी कई सारे ब्रांड्स हैं जो अपने स्मार्टफोन्स को लॉन्च करने वाले हैं इस चिपसेट के साथ में। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ upcoming smartphones with Snapdragon 8 plus Gen 1 processor. तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहेगा एंड तक। चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना ताकि मेरी वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए जैसे मैं वीडियो अपलोड करता हूं। दोस्तों, स्मार्टफोन्स की बात करें इससे पहले मैं आपको इस चिपसेट के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं, क्या कुछ अपग्रेड करा गया है एट जेन वन के मुकाबले। पहली जो चीज़ है ये एक फाइव जी चिपसेट है। दूसरी चीज़ जो है फोर एम आर्किटेक्चर पर बना हुआ है and C P U clock speed जो है इस चिपसेट की वो है थ्री पॉइंट जीरो गीगाहर्ट्ज़ तक की। एंड जो इस स्मार्टफोन की जीपीयू की क्लॉक स्पीड है वो है नाइन हंड्रेड हर्ट्ज तक की। एंड दोस्तों, जो इसमें जीपीयू है वो होने वाला है अड्रेनो का सेवन थर्टी जीपीयू, जो कि एक कमाल का जीपीयू है। एंड यहाँ पे आपको ten percent faster CPU speed देखने के लिए मिलती है एट जेन वन के मुकाबले, ten percent faster GPU speed देखने को मिलती है एट जेन वन के मुकाबले। एंड ये chipset thirty percent more power efficient होने वाला है स्नैपड्रैगन एट जेन वन के मुकाबले। तो यही थी कुछ बातें जो इस चिपसेट के बारे में आपको बताना चाहता था। अब बात करते हैं कौन कौन से ब्रांड्स कौन कौन से स्मार्टफोन्स को लॉन्च करने वाले हैं। तो पहला जो ब्रांड है वो है एसस। एसस लॉन्च करने वाला है अपने ASUS ROG PHONE 6 को। एंड ये पहला गेमिंग स्मार्टफोन होने वाला है जो कि eight plus gen one processor के साथ में आने वाला है। एंड ये जुलाई फाइव को इन तीन कंट्रीज में लॉन्च होने वाला है, मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। एंड जो सेकंड ब्रांड है दोस्तों वो होने वाला है मोटोरोला। मोटोरोला अपने Moto Edge thirty ultra smartphone को लॉन्च करने वाला है। एंड दोस्तों, कहा जा रहा है कि पहला स्मार्टफोन हो सकता है 200 मेगापिक्सल कैमरा के साथ में। एंड दोस्तों, ये स्मार्टफोन अल्ट्रा फ्लैगशिप स्मार्टफोन होने वाला है। मोटोरोला का कहा जा रहा है सबसे अच्छा स्मार्टफोन ये वाला स्मार्टफोन होने वाला है। बात करें अगले ब्रांड की तो अगला ब्रांड होने वाला है सैमसंग। सैमसंग लॉन्च करने वाला है अपने Samsung Galaxy Z Flip 4 smartphone को। एंड ये स्मार्टफोन पहला फ्लिप स्मार्टफोन होने वाला है with Snapdragon 8 plus Gen 1 processor. And दोस्तों, फ्लिप जो स्मार्टफोन्स होते हैं ज़्यादा कुछ चेंज नहीं करता सैमसंग, सेम स्पेसिफिकेशंस के साथ में सिर्फ चिपसेट चेंज करके लॉन्च कर देता है सैमसंग। तो इस वाले फ्लिप स्मार्टफोन में भी कुछ खास आपको चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलेंगे। सेकंड स्मार्टफोन जो सैमसंग की तरफ से आने वाला है दोस्तों वो होने वाला है Samsung Galaxy Z Fold 4 smartphone. इसमें भी कुछ ज़्यादा चेंजेस वगैरह नहीं होंगे, बस आपको चिपसेट चेंज करके दे दिया जाएगा जो कि होने वाला है SNAPDRAGON 8 plus Gen 1 processor. And बाकी कुछ चेंज वगैरह थोड़े से आपको देखने को मिल सकते हैं इस वाले स्मार्टफोन में। नेक्स्ट जो ब्रांड होने वाला है वो होने वाला आईकू। आईकू लॉन्च करने वाला है अपने IQOO 10 PRO स्मार्टफोन को। आईकू ने ऑफिशियली कंफर्म भी कर दिया है, चाइना में स्मार्टफोन काफी जल्दी लॉन्च भी होने वाला है। एंड कहा जा रहा है कि स्मार्टफोन BMW motorsport design के साथ में भी आएगा। And iQOO generally gaming centric smartphone बनाता है, लेकिन कुछ पिछले कुछ दिनों में देखा गया कि कैमरास पे भी काफी फोकस किया है। ओवरऑल जो एक पैकेज चाहिए रहता है एक स्मार्टफोन से, फ्लैगशिप स्मार्टफोन से, वो आईकू देने लगा अपने स्मार्टफोन में। तो ये स्मार्टफोन भी काफी अच्छा होने वाला है, काफी हाइप बनी है इस स्मार्टफोन की।
अगला जो ब्रांड है दोस्तों होने वाला है रियलमी। रियलमी लॉन्च करने वाला है अपने Realme GT two Master Explorer Edition smartphone को। पिछली बार जो स्मार्टफोन था Realme GT Master Explorer Edition वो सिर्फ चाइना में लॉन्च हुआ था, लेकिन इस बार स्मार्टफोन रियलमी ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया कि ग्लोबल मार्केट्स में भी आने वाला है। तो ये काफ़ी अच्छी बात होने वाली है, काफ़ी अच्छी न्यूज़ आ गई है ये वाली। एंड बात करें अगले ब्रांड की तो दोस्तों अगला ब्रांड होने वाला है वीवो। वीवो अपनी VIVO X80 series को एक्सपेंड करेगा। वीवो अपने Vivo X80 Pro Plus smartphone को लॉन्च करेगा इस वाले चिपसेट के साथ में। एंड दोस्तों अल्ट्रा लेवल फ्लैगशिप स्मार्टफोन कहा जा रहा होगा। कैमरास काफी तगड़े आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेंगे। वीवो जनरली अपने स्मार्टफोन्स में कैमरास पे ज्यादा ध्यान देता है, कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन बनाता है। तो ये वाला जो स्मार्टफोन है ये भी कैमरा सेंट्रिक होगा एंड परफॉर्मेंस आपको अच्छी मिल जाएगी क्योंकि स्नैपड्रैगन का eight plus gen one chipset use करेगा ये वीवो यहाँ पे। बात करें अगले ब्रांड की तो दोस्तों अगला ब्रांड होने वाला है वन प्लस। जी हाँ दोस्तों, वन प्लस के दो स्मार्टफोन्स आने वाले हैं इस चिपसेट के साथ में। पहला जो होने वाला है वो है OnePlus 10T and ये वाला स्मार्टफोन काफी जल्दी ही लॉन्च होने वाला है। कहा जा रहा है चाइना में स्मार्टफोन जून एंड तक लॉन्च हो जाएगा एंड जुलाई या अगस्त के महीने में स्मार्टफोन आपको इंडिया में भी देखने के लिए मिलेगा। ये स्मार्टफोन एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन होने वाले हैं। जैसे जनरली वन प्लस के नंबर सीरीज के आगे टी लगता है तो वो फ्लैगशिप स्मार्टफोन होते हैं, वैसे ये वाला स्मार्टफोन भी फ्लैगशिप स्मार्टफोन होने वाला है। एंड जो सेकंड स्मार्टफोन होने वाला है वो होने वाला है एक अल्ट्रा लेवल फ्लैगशिप स्मार्टफोन। इस स्मार्टफोन का नाम होगा OnePlus 10 ULTRA and इसमें आपको ओप्पो की मैरी सिलिकॉन चिप देखने के लिए मिलेगी for enhanced image processing. And दोस्तों कैमरा सेंटर के स्मार्टफोन होगा जैसे हमको पता चल गया है। एंड परफॉर्मेंस में यहाँ पे आपको काफी तगड़ी देखने को मिलेगी क्योंकि eight plus gen one chipset यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। एंड जो लास्ट ब्रांड है दोस्तों वो है आप सबका फेवरेट Xiaomi। जी हाँ दोस्तों, Xiaomi के काफी सारे स्मार्टफोन्स आने वाले हैं इस चिपसेट के साथ में। सबसे पहला जो होने वाला है वो होने वाला है Xiaomi 12 ULTRA smartphone. ये स्मार्टफोन एक अल्ट्रा लेवल फ्लैगशिप स्मार्टफोन होने वाला है। कहा जा रहा है इस बार आपको रियर डिस्प्ले देखने के लिए नहीं मिलेगा, जो कि सैड न्यूज़ हो सकती है कुछ लोगों के लिए। कुछ लोगों को पसंद था वो रियर वाला डिस्प्ले, लेकिन अब की बार ये जो स्मार्टफोन है इसमें आपको रियर वाला डिस्प्ले देखने के लिए नहीं मिलेगा। लेकिन इस स्मार्टफोन के जो कैमराज हैं वो काफ़ी तगड़े होने वाले कहा जा रहा है। एंड एक नई सीरीज आने वाली Xiaomi की तरफ से, कहा जा रहा है Xiaomi 12S series. And इस स्मार्टफोन सीरीज में दो स्मार्टफोन होंगे, Xiaomi 12S and Xiaomi 12S Pro। And ये दोनों ही स्मार्टफोन्स आने वाले हैं Snapdragon 8 plus Gen 1 chipset के साथ में। तो ये वाले स्मार्टफोन्स भी फ्लैगशिप स्मार्टफोन होने वाले हैं। एंड दोस्तों जो लास्ट स्मार्टफोन है Xiaomi की तरफ से, ये स्मार्टफोन सिर्फ चाइना में लॉन्च होगा। इसका नाम होने वाला है Xiaomi Mi Mix Fold 2। And innovative smartphones होते हैं Mi Mix series के जो स्मार्टफोन्स होते हैं, लेकिन स्मार्टफोन सिर्फ चाइना में लॉन्च होता है, सिर्फ इसी बात का दुख है लोगों को। एंड ये स्मार्टफोन कहा जा रहा है जून एंड तक या फिर जुलाई की स्टार्टिंग में आपको चाइना में देखने के लिए मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, यही थे कुछ स्मार्टफोन्स, कुछ upcoming smartphone with Snapdragon 8 plus Gen 1 chipset. आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।